Hey there, press the bell icon and never miss a video on cyber security and technology. नमस्कार दुस्तों, तो आज हम बात करेंगे Design Evo Logo Making App के बारे में. तो मैंने Design Evo पर पहले भी एक वीडियो बनाई है, जो कि मार्केट में उपलब्ध वन अफ दे बेस्ट logo making applications में से एक है. तो यहाँ पर हम बात करेंगे Design Evo के बारे में, और कैसे आप उससे easily और बहुत ही easy तरीके से customisable logos बना सकते हैं. तो यहाँ मैं एक और वीडियो ला रहा हूँ Design Evo पर, लेकिन इस बार यह ज़्यादा quick है और easy है. Design Evo अब mobile में भी उपलब्ध है, तो अब आप बड़े ही आसानी से अपने smartphone में ही बहुत ही बढ़िया और सुन्तर logos बना सकते हैं. तो अब आपको desktop या laptop खोलने की बिल्कुल भी ज़रुवत नहीं है, क्योंकि अब आप घर बैठे, अपने smartphone से ही बढ़िया logos बना सकते हैं. सबसे पहले तो इस app को play store से install करें, और design Evo का user interface बहुत ही smooth है और simple है और कोई भी इसे use कर सकता है. और यहाँ पर आपको दुनिया भर की varieties मिलती है categories में, animals, arts, technology, science, business और भी बहुत सारी categories और बहुत ही cool और free logos आप यहाँ पर बना सकते हैं. और अगर आप satisfied नहीं हैं, संटूस्ट नहीं हैं, तो आप some professional logos भी करीच सकते हैं, जो की बहुत ही अच्छे लगते हैं और जादा बैटर लगते हैं, बहुत ही कम दाम में. डिजाइन ये वो आपको complete customization प्रोवाइड करता है, अब अपने template को, अपने logo को, अपने मन चाहे किसी भी तरीके से उसे change कर सकते हैं, modify कर सकते हैं. सिर्फ एक design को select करें और उसको customize करना start कर दें. अब अपने logo का text, image और background चेंज कर सकते हैं और उन्हें add भी कर सकते हैं. अब अपने text का font चेंज कर सकते हैं, उसका type चेंज कर सकते हैं, style, color, appearance और आप उसके color भी चेंज कर सकते हैं. Design Evo में पहले से installed बहुत सारे graphic designs भी हैं, जैने आप अपने logos में add कर सकते हो. इसमें है badges, decoration items, banners, symbols और भी बहुत कुछ. और इससे आपको layer support भी मिलता है, जिससे आप एक के उपर एक images को add कर सकते हैं. और आप अपने logo के image का color भी change कर सकते हैं. अब आपने customization कर ली, उसके बाद आप अपने logo को download कर सकते हैं, और या तो उसे directly share कर सकते हैं social media में. तो अगर आप download करते हैं, तो आपको 3 option मिलते हैं. आप उसे JPG format में, PNG format में और एक transparent PNG format में उसे download कर सकते हैं. तो अगर आप अच्छे professional logo design की तलाश में हैं, और अपने लिए एक logo चाहते हैं, तो design evo एक अच्छा option हैं. तो design evo में बहुत सारे free templates हैं, जिने आप अपने किसी भी तरीके से ढाल सकते हैं. तो आशा करते हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे like करें, share करें और इस चैनल को subscribe करें ताकि AC technology से related videos, ethical lacking, cyber security से related videos आपको आगे भी मिलते रहें. तो मेरी अगली वीडियो तक देखते रहें, सीखते रहें और गुडबाई!